शॉर्ट स्टोरीज की हमारी श्रृंखला में आज आप सुनेंगे विदेशी लेखक के पामर द्वारा लिखी गई एक इंटरेस्टिंग कहानी, जिसको हिंदी में नाम दिया गया है Chaalbaz. कहानी का पूरा मज़ा लेने के लिए इसे एंड तक ज़रूर सुनें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं कहानी। लिली ना सिर्फ बहुत ही खूबसूरत लड़की थी, बल्कि उसका नाम ब्रेंट मॉर्गन जैसी बड़ी हस्ती के साथ भी जुड़ा हुआ था। वो उसकी गर्लफ्रेंड थी और इसीलिए एल वॉल्टर्स की समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो उसके जैसे एक मामूली आदमी की तरफ भला क्या सोचकर आकर्षित हुई होगी। ये ठीक है कि लिली का आशिक ब्रेंट मॉर्गन इस वक्त जेल की सलाखों के पीछे था, रॉबरी, मर्डर और न जाने किन किन अपराधों के आरोपों में, और इसीलिए लिली को अपना अकेलापन दूर करने के लिए किसी साथी की ज़रूरत हो सकती थी। लेकिन फिर भी एल वॉल्टर्स को ये समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा था कि लिली ने उसे ही क्यों चुना, जबकि वो उससे कहीं ज़्यादा बेहतर आदमियों को चुन सकती थी। अब वॉल्टर्स को अपनी माली हालत से भी काफ़ी शर्मिंदगी महसूस होने लगी थी, क्योंकि उसका बटुआ हर वक्त खाली जैसा ही रहता था। लेकिन लिली के लिए ये बात कोई मायने नहीं रखती थी, बल्कि वो तो उसे पैसा खर्च करने का कोई मौका ही नहीं देती थी। ऐसा लगता था जैसे लिली उसके ऊपर दिलो जान से फिदा हो चुकी हो। ब्रेंट मॉर्गन भी इस वक्त जेल में बंद था और काफ़ी लंबे समय तक उसके वहां से बाहर आने की कोई संभावना नहीं थी, इसीलिए फ़िलहाल एल के लिए चिंता की कोई बात नहीं थी। जब भी मैं सोचती हूँ कि तुम पहले सर्कस में काम किया करते थे तो एक बड़ी ही अजीब सी थ्रिल मुझे महसूस होती है, लिली ने एल से कहा। पता नहीं तुम कैसे रस्सी के सहारे ऊपर चढ़कर हवा में कलाबाजियां खाते होगे, सोचकर ही मेरे तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वे दोनों उस समय लिली के घर में उसके गद्देदार सोफे पर बैठे हुए ड्रिंक कर रहे थे। हल्की आवाज़ में संगीत बज रहा था। एल ने मीठी आवाज़ में कहा, अरे ये तो बहुत साल पहले की बातें हैं। लिली ने उत्सुकता से पूछा, क्या तुम अब भी वो सारे करतब दिखा सकते हो? कौन से करतब? एल ने महंगी स्कॉच विस्की का एक गहरा घूंट भरने के बाद सवालिया नज़रों से लिली की तरफ देखते हुए पूछा। अरे वही, झूले पर झूलना, रस्सी के सहारे ऊपर चढ़ना, मेरा मतलब है कि वो सब कुछ जो तुम सर्कस में किया करते थे। एल मुस्कुराकर बोला, तुम तो ऐसे कह रही हो जैसे वो सब करना कोई बहुत ही कमाल की बात हो। अरे कमाल की बात तो है ही एल, मैं तो जब भी सर्कस में वो सब काम होते हुए देखती हूँ तो थ्रिल के मारे मेरी तो सांसें रुक जाती हैं। बताओ ना, क्या तुम अब भी वो सब कर सकते हो? अरे वो कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है लिली, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस करूँगा तो फिर से सब करने लग जाऊँगा। लेकिन उस काम को मैंने इसी इरादे के साथ छोड़ा था कि अब ज़िंदगी में दोबारा कभी नहीं करूँगा। असल में एक बार मैं ऊपर से नीचे गिर गया था, बड़ी मुश्किल से मेरी जान बची थी। ओह, तो मतलब तुम डर गए? अरे नहीं डार्लिंग, ये बात नहीं है। सच तो ये है कि मुझे कुछ नया नया करने का शौक है। मैंने तो कुछ दिन हॉलीवुड में काउबॉय के स्टंट भी किए, हीरो के डबल के रूप में।
जानवरों को घेरने और उनको फंदे में फंसाने की बहुत सारी ट्रिक्स आती हैं मुझे। लिली ने उसके नज़दीक आकर उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, मैं नहीं चाहती कि तुमको वो सब खतरनाक खेल फिर से करने के लिए मजबूर होना पड़े, लेकिन फिर भी जब कभी मैं इस बारे में सोचती हूँ तो मुझे बड़ा ही थ्रिल होने लगता है। मेरा जो पुराना बॉयफ्रेंड था ब्रेंट, उसमें वैसे तो बहुत सारी खूबियां हैं, लेकिन वो वो सब नहीं कर सकता जो तुम कर सकते हो। हवा में छलांग लगाना या रस्सियों के सहारे चढ़ना उसके बस की बात बिल्कुल भी नहीं है। एल ने लिली की आंखों में देखते हुए पूछा, मेरे ख्याल से तुम उसके काफ़ी नज़दीक हुआ करती थी ना? हाँ एल, लेकिन वो सब अब पुरानी बात हो चुकी है। अब तो मैं सिर्फ तुम्हारे बारे में सोचती हूँ। पता नहीं क्यों, लेकिन मैंने अपने दिल में ब्रेंट के लिए वैसा कुछ कभी महसूस नहीं किया जैसा मुझे तुम्हें देखकर महसूस होता है। और ये बात मैं बिल्कुल दिल की गहराइयों से कह रही हूँ एल, मैं वाकई तुमसे दिलो जान से प्यार करने लगी हूँ। इसमें कोई शक नहीं कि मैं ब्रेंट के काफ़ी नज़दीक थी और उसकी बहुत सारी ऐसी बातों को भी जानती हूँ जो मेरे अलावा और कोई नहीं जानता, लेकिन अब मैं उसे पूरी तरह से भुला चुकी हूँ। एल को पूरा यकीन था कि लिली वाकई ब्रेंट के बहुत सारे रहस्यों को जानती होगी। ब्रेंट मॉर्गन बड़ा ही दिलेर किस्म का आदमी था। उसने कई बड़े बड़े हाथ मारे थे और न जाने कितने कत्ल किए थे। थोड़ी देर चुप रहने के बाद लिली ने फिर से कहा, मैं तुम्हें एक राज की बात बताऊं एल, मुझे लगता है कि अब जब हम एक दूसरे के इतने नज़दीक आ गए हैं तो मुझे तुमसे ऐसी बात को छुपाना नहीं चाहिए। इतना कहकर वो एक बार फिर से रुक गई। एल ने बड़े ही सावधानी से अपना ग्लास मेज़ पर रख दिया और उसके आगे कुछ बोलने का इंतज़ार करने लगा। कुछ देर की चुप्पी के बाद वो धीरे से बोली, देखो एल, मुझे अच्छी तरह पता है तुम्हारे पास पैसा नहीं है। तुम प्लीज़ मेरी बात को गलत तरीके से मत लेना। अपनों के सामने सच्चाई को स्वीकार करने में कोई बुराई नहीं होती। अगर हमें आगे सुख की ज़िंदगी गुजारनी है तो उसके लिए हमें पैसे की ज़रूरत तो होगी ही, क्योंकि पैसे के बिना ज़िंदगी में प्रेम चाहे कितना भी हो जाए लेकिन सुख नहीं आ सकता। तुम मेरी बात समझ रहे हो ना? एल ने थोड़ा मायूस स्वर में कहा। लेकिन हम पैसा हासिल कहाँ से करेंगे? लिली ने बड़े ही उत्साह से कहा। इसकी फिक्र तुम मत करो, मुझे पता है कि ये बहुत सारा पैसा कहाँ से हासिल किया जा सकता है, लेकिन वो काम सिर्फ तुम्हारी मदद से ही संभव है। वो कैसे भला? एल ने उत्सुकता से पूछा। देखो, जब ब्रेंट पकड़ा गया उससे पहले उसने एक रॉबरी की थी, लेकिन उसके मुकदमे के दौरान तो ऐसी कोई बात सामने नहीं आई थी। एल ने कहा। अरे उसका कारण ये था कि किसी को पता ही नहीं था कि उस रॉबरी के पीछे असल में ब्रेंट का हाथ था।
सिर्फ मैं इस बात को जानती थी कि उस बैंक रॉबरी में ब्रेंट का हाथ था। पाँच लाख डॉलर से भी ऊपर की रकम लूटी गई थी। उस रॉबरी में ब्रेंट के साथ एक और आदमी भी था, जो अब मर चुका है। रॉबरी के बाद वो रकम एक जगह ये सोचकर छिपा दी गई थी कि मामला ठंडा होने पर उसे वहाँ से निकाल लिया जाएगा। लेकिन उससे पहले ही ब्रेंट गिरफ्तार होकर जेल की सलाखों के पीछे पहुँच गया। एल की आँखें हैरानी से फैलती जा रही थीं। क्या तुम जानती हो लिली कि वो रकम कहाँ छुपाई गई है? बिल्कुल जानती हूँ। तो अगर तुम्हें मालूम है तो तुम वहाँ से रकम निकाल क्यों नहीं लेती? बल्कि अब तक तुमने उसे वहाँ से निकाल ही क्यों नहीं लिया? ब्रेंट तो जेल में उम्र कैद की सजा काट रहा है, फिर तुम्हें किसका डर है? लिली ने हाथ को झटकते हुए कहा, आह, मुझे ब्रेंट का डर नहीं है। असल में उस रुपए को वहाँ से निकालने के लिए मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। अपने मन में उमड़ती भावनाओं को छुपाने के लिए एल सोफे से उठकर खड़ा हो गया और इधर उधर टहलने लगा। टहलते हुए वो सोच रहा था कि पाँच लाख डॉलर की रकम कितनी बड़ी होती है। अगर उसकी आधी उसे मिल जाए तो उसकी तो ज़िंदगी ही संवर जाएगी। उसने अगला सवाल किया, लेकिन इस बात की क्या गारंटी है लिली कि वो रकम अभी भी वहीं मौजूद होगी? तुम एक और आदमी की भी तो बात कर रही थी जो रॉबरी में ब्रेंट के साथ था। हो सकता है वो उस रकम को निकालकर वहाँ से ले गया हो। अरे तुम उसकी चिंता मत करो एल, मैं जानती हूँ कि वो रकम अभी भी वहीं पर मौजूद है, क्योंकि वो जो दूसरा आदमी था वो पहले ही मर चुका है। ब्रेंट के पकड़े जाने से पहले ही एक एक्सीडेंट में उसकी मौत हो गई थी। अगर तुम हाँ करो तो मैं तुम्हें वो जगह दिखा दूँगी जहाँ वो रकम छुपाई गई है। हम दोनों कार में वहाँ चलेंगे। तुम कहीं कोई मजाक तो नहीं कर रही हो ना लिली? लिली ने बड़े ही भावुक स्वर में कहा, मैं तुमसे बिल्कुल सच कह रही हूँ एल। इतने दिनों तक मैंने जो तुमसे इस बारे में कोई बात नहीं की तो उसकी वजह ये थी कि पहले मैं ये यकीन कर लेना चाहती थी कि क्या तुम भी मुझसे उतना ही प्रेम करते हो जितना कि मैं तुमसे करती हूँ। अब जबकि मुझे इस बात का यकीन आ गया है कि तुम वाकई मुझसे सच्चा प्यार करते हो, तभी मैंने तुमको ये राज बताया है। हमें जाना कहाँ होगा? एल ने पूछा। ये काफ़ी लंबा सफ़र है, जितनी जल्दी हम निकल जाएं उतना ही अच्छा होगा। और फिर दोनों के बीच सारी बातें तय हो गईं। उसी रात को दोनों कार में रवाना हो लिए। चलने से पहले लिली ने एक राइफल खरीद लेने का भी आग्रह किया, जो एक स्टोर से गोलियों समेत खरीद भी ली गई। लिली का कहना था कि उन लोगों को पश्चिमी वर्जीनिया के घने पहाड़ी जंगल में कार को छोड़कर आगे पैदल जाना होगा, इसीलिए जंगली जानवरों से सुरक्षा के लिए राइफल का साथ होना ज़रूरी है। राइफल हाथ में आ जाने के बाद अब एल भी अपने आप को काफ़ी सेफ महसूस करने लगा था। रात में कार ड्राइव करते हुए उसने एक बार फिर लिली से वही सवाल किया जो किसी कांटे की तरह उसके दिमाग में खटक रहा था। मेरी समझ में अभी भी ये बात नहीं आ रही है लिली कि तुमने अब तक उस रकम को वहाँ से खुद ही क्यों नहीं निकाल लिया। लिली ने जवाब दिया, वो एक गुफा में ऐसी जगह रखी हुई है जहाँ से मैं अपने आप उसे नहीं निकाल सकती।
जब हम वहाँ पहुँचेंगे तो सारी बात तुम्हें अपने आप ही समझ में आ जाएगी। इसके बाद एल ने कोई सवाल नहीं किया। रास्ते में एक जगह वे लोग पेट्रोल लेने के लिए रुके। जब एल पेट्रोल डलवा रहा था तो लिली बाथरूम के लिए गई। कुछ देर बाद वो मुस्कुराती हुई आई और वो आगे रवाना हो गए। आगे पहाड़ दिखाई देने लगे थे और थोड़ी देर बाद जिस कच्चे पहाड़ी रास्ते पर वो लिली के बताए अनुसार आगे बढ़ रहा था, वो बड़ा ही उबड़ खाबड़ और ख़तरनाक था। इसीलिए उसे बड़ी ही सावधानी से कार चलानी पड़ रही थी, वो भी बहुत ही कम स्पीड पर। एक जगह पहुंचकर लिली ने कहा, यहाँ हमें कार छोड़कर पैदल ही आगे जाना होगा। गुफा अब यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है। कार को वहीं छोड़कर वे दोनों एक घने पहाड़ी जंगल के बीच से ऊपर की तरफ चढ़ने लगे। थोड़ी ही देर में सुबह की सफ़ेदी फैलनी शुरू हो गई। जब तक वे लोग गुफा तक पहुंचे तब तक पूरी तरह से दिन निकाल आया था और थोड़ी धूप भी फैल गई थी। असल में ये गुफा एक कंदरा जैसी थी जिसकी छोटी बड़ी अनगढ़ उभारों वाली चट्टानी दीवारें किसी मेहराबदार छत की तरह आपस में जुड़ी हुई थीं। बीच बीच में कई चट्टानें आड़ी तिरछी उभरी हुई थीं, जिसके कारण काफ़ी ऊंचाई तक कई छोटी बड़ी गुफाएं और दरारें जैसी नजर आ रही थीं। वैसे तो लिली के पास एक बड़ी सी टॉर्च थी, लेकिन फिलहाल उसकी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि सुबह के सूरज की रोशनी उस गुफा में काफ़ी अंदर तक पड़ रही थी। इसी के कारण अंदर काफ़ी रोशनी हो गई थी। वो उस कंदरा में थोड़ा और आगे तक गए। उसके बाद लिली एक जगह पर रुकी और फर्श पर मौजूद चट्टानों के पीछे की दरारों में अपनी राइफल की सहायता से पता नहीं क्या तलाश करने लगी। एल खामोश खड़ा उसे देखता रहा। आखिरकार लिली एक दरार में से मोटी सी रस्सी का लिपटा हुआ एक बंडल खींचकर बाहर निकालने में कामयाब हो गई। एल की तरफ मुड़ते हुई वो बड़े प्यार से बोली, तुम्हें इसका इस्तेमाल करना होगा डियर। वहां ऊपर देखो, उस उभरी हुई चट्टान को देख रहे हो, वो वाली जिसके ऊपर धूप की सीधी लकीर पड़ रही है। एल ने ऊपर की तरफ नजरें जमाए हुए अपने सिर को धीरे से हिलाया। उसका दिल तेजी से अंदर ही अंदर अजीब ढंग से धड़क रहा था, क्योंकि वो चट्टान काफ़ी ऊंचाई पर थी और किसी पहाड़ी सुराख से अंदर आती सूरज की किरणें सीधी उसके ऊपर पड़ रही थीं। लिली ने कहा, वहां उस चट्टान के ऊपर एक सूटकेस रखा हुआ है। सारी रकम उसी सूटकेस में है। एल ने कोई जवाब नहीं दिया। धड़कते दिल के साथ वो आसपास की चीज़ों का जायज़ा लेने लगा। उसे अपनी प्रैक्टिस छोड़े हुए काफ़ी मुद्दत हो गई थी और वो उभरी हुई चट्टान इतनी ज़्यादा ऊंचाई पर थी कि वहां तक पहुंचना बहुत ही खतरनाक था। उसकी ज़रा सी गलती उसे नीचे गिराकर उसकी हड्डियों का चूरमा बना सकती थी। उसे खामोश देखकर लिली ने पूछा, क्या सोच रहे हो एल? मैं ये सोच रहा हूँ लिली कि वो सूटकेस वहां पहुंचाया किसने? लिली ने मुस्कुराते हुए कहा, देखो, मेरे या ब्रेंट के बस का तो ये काम था नहीं, तो जाहिर है कि उस दूसरे आदमी ने ही उसे वहां पहुंचाया था, क्योंकि ब्रेंट लूट की रकम को ऐसी जगह छिपाना चाहता था जहां कोई भी आसानी से ना पहुंच सके और रकम सुरक्षित रखी रहे। एल ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, इसमें तो वाकई कोई शक नहीं कि ये जगह पूरी तरह से सुरक्षित है। किसी आदमी का वहां तक पहुंचना एकदम असंभव है, लेकिन तुम्हारे लिए तो वहां तक पहुंचना असंभव नहीं है ना डियर?
जिस आदमी ने वो सूटकेस वहां पहुंचाया उसका तो सर्कस से दूर दूर तक का भी कोई वास्ता नहीं था, फिर भी वो वहां तक पहुंच गया। तो तुम्हारे जैसे लाजवाब आर्टिस्ट के लिए भला ये क्या मुश्किल काम है। लिली की इस बात ने सीधे एल के अहम पर चोट की और वो जोश में आ गया। इस बीच वो पहले ही योजना बना चुका था कि उसे उस ऊंची उभरी चट्टान तक कैसे पहुंचना है। पहले वो एक निचले उभार में फंदा फंसाकर उस तक पहुंचेगा और फिर वहां से ऊपरी उभार में फंदा फंसाकर ऊपर पहुंच जाएगा। उसने अपनी योजना लिली को बताई तो वो भी खुशी से उछलते हुए बोली, बिल्कुल सही कहा तुमने एल, मैं भी तुम्हें यही कहने वाली थी क्योंकि वो आदमी भी इसी तरह से ऊपर चढ़ा था। एल ने रस्सी का फंदा बनाकर ऊपर उछाला। कई बार तो वो असफल रहा क्योंकि उसकी प्रैक्टिस बिल्कुल छूटी हुई थी, लेकिन धीरे धीरे उसका आत्मविश्वास लौटने लगा और आखिरकार कई कोशिशों के बाद वो फंदा फंसाने में कामयाब हो ही गया। फंदे की मजबूती को जांचने के बाद उसने मुस्कुराकर लिली की तरफ देखा। फिर उसने उस रस्सी के सहारे ऊपर चढ़ना शुरू कर दिया। वो एक बड़ी ही मुश्किल चढ़ाई थी, लेकिन एल जैसे आदमी के लिए ये काम कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं था। थोड़ी ही देर में वो उस चट्टानी उभार पर पहुंचने में कामयाब हो गया। उसने मुस्कुराकर नीचे लिली की तरफ देखा जो बेताब नज़रों के साथ उसी की तरफ देख रही थी। फिर उसने फुर्ती से उस चट्टानी उभार से वो फंदा निकाला और उससे ऊपर वाले उभार की तरफ उछाल दिया। अब वो काफ़ी हद तक अपने पुराने रंग में आ चुका था और सिर्फ एक बार की असफलता के बाद अपनी दूसरी ही कोशिश में वो फंदा फंसाने में कामयाब हो गया। ज़्यादा ऊंचाई पर होने के कारण चढ़ाई का ये वाला हिस्सा ज़्यादा खतरनाक था, लेकिन एल को ऊंचाइयों से ज़रा भी डर नहीं लगता था। वो रस्सी को मजबूती से पकड़कर उसके सहारे हवा में झूल गया और फिर अपने हाथों की मदद से उसने ऊपर चढ़ना शुरू कर दिया। थोड़ी देर में ही वो ऊपर वाले उभार पर पहुंचने में कामयाब हो गया। किसी चट्टानी सुराख से आती सूरज की एक मोटी सी किरण सीधी उस सूटकेस पर पड़ रही थी जो अब एल की आंखों के सामने उसकी पहुंच में था। सूटकेस पर धूल की परत जमी हुई थी। उसे देखते ही उसकी आंखों में खुशी की एक तेज चमक पैदा हो गई। नीचे से लिली ने चिल्लाकर कुछ कहा, लेकिन उसे सुनाई नहीं दिया क्योंकि उस समय उसका सारा ध्यान सूटकेस पर ही केंद्रित था। उसने सूटकेस को खोला और उसमें भरी नोटों की गड्डियों को बड़े ही प्यार से निहारने लगा। उसने उनके ऊपर हाथ फिराकर उनको छुआ भी। उसके पूरे बदन में एक सनसनी सी दौड़ गई। तभी नीचे से लिली की आवाज़ आई, एल, तुम क्या कर रहे हो? सूटकेस मिला कि नहीं? उसने फुर्ती से सूटकेस बंद करते हुए कहा, हाँ हाँ मिल गया। तो फिर टाइम क्यों खराब कर रहे हो डियर? उसे फौरन रस्सी से बांधकर नीचे लटकाओ और तुम भी फटाफट नीचे आओ। एल ने कोई जवाब देने की बजाय सूटकेस पहले की तरह बंद किया और फिर चट्टानी उभार से रस्सी का फंदा निकालकर उसका एक सिरा सूटकेस के हैंडल में बांध दिया। ऊपर से नीचे की ओर झांकते हुए उसने कहा, रेडी? हाँ हाँ रेडी, लिली नीचे से चिल्लाई। एल ने रस्सी के सहारे सूटकेस को नीचे उतारना शुरू किया। दोनों की नज़रें एक दूसरे से टकराईं और दोनों के ही होठों पर मुस्कुराहट फैल गई। लिली ने सूटकेस को पकड़कर फर्श पर रख दिया। ऊपर के चट्टानी उभार पर खड़े एल ने रस्सी पर अपनी पकड़ ढीली कर दी और जोर जोर से हंसने लगा। खुशी से हंसते हुए वो जोर से चिल्लाया, आखिरकार हमने मैदान मार ही लिया। वो तब भी हंस रहा था जब नीचे खड़ी लिली ने अचानक ही रस्सी को जोर का झटका देते हुए अपनी तरफ खींच लिया। रस्सी एल के हाथों से एकदम से निकली तो उसने बुरी तरह चौंकते हुए नीचे की तरफ देखा और राइफल की नाल को अपनी ओर तने हुए पाया। राइफल को उसके सीने की तरफ ताने बड़ी ही हिकारत के साथ उसे देखते हुए लिली कह रही थी, ये ब्रेंट का रुपया है और उसी के काम आएगा। वो जेल से फरार होना चाहता था और अब बड़ी ही आसानी से हो भी जाएगा। ये सब कुछ उसी के दिमाग का कमाल है, समझे मेरी जान। ब्रेंट ने ही मुझसे कहा था कि मैं सर्कस के किसी ऐसे कलाबाज की तलाश करूं जो रस्सी के सहारे ऊपर चढ़ सकता हो, और इसीलिए मैंने तुम्हें ढूंढ निकाला। फिर तुमसे परिचय किया, धीरे धीरे प्रेम का नाटक करके तुम्हारे नज़दीक आई और तुम्हारे ऊपर ऐसे जाहिर किया जैसे मैं तुम्हें दिलो जान से प्यार करने लगी हूँ। आया कुछ भेजे में तुम्हारी? लिली के बिना बताए भी उसके रस्सी खींचने के साथ ही एल को सब कुछ समझ में आ चुका था। उसकी जबान से एक भी शब्द नहीं निकला। लिली आगे कहती गई, तुम कितने बेवकूफ़ और गधे हो एल। तुम चाहे रस्सी के सहारे हवा में बंदरों की तरह कितनी ही उछल कूद क्यों ना कर सकते हो, लेकिन मेरे ब्रेंट का मुकाबला तुम कभी नहीं कर सकते। ब्रेंट मॉर्गन के अलावा मैं पूरी दुनिया में अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी किसी और से प्यार कर ही नहीं सकती। मैं मानती हूँ कि ब्रेंट तुम्हारी तरह ये सब काम नहीं कर सकता, लेकिन वो और बहुत सारे ऐसे काम कर सकता है जो पूरी दुनिया का कोई भी मर्द नहीं कर सकता। तुम तो खैर कुछ भी नहीं, उसका मुकाबला तो वो भी नहीं कर सकता था जिसने ये नोटों का सूटकेस ऊपर पहुंचाया था। तुम्हें याद है ना कि मैंने ब्रेंट के एक साथी का जिक्र किया था कि वो एक्सीडेंट में मारा गया? वो एक्सीडेंट में मरा नहीं था, बल्कि हम दोनों ने ही मिलकर उसे ठिकाने लगा दिया था, क्योंकि हमें उसका भरोसा नहीं था और हमें यह खतरा था कि हमारे जाते ही वो यहाँ से रुपया निकाल कर ले जाएगा। वैसे भी वो मेरे ऊपर लाइन मारने की भी कोशिश करने लगा था और मैंने ब्रेंट के अलावा आज तक किसी से प्यार नहीं किया। तो इसका मतलब ये है लिली कि वो प्यार मोहब्बत की सारी बातें और साथ साथ जीने मरने की कस्में खाना, वो सब सिर्फ एक नाटक था? हाँ my dear, नाटक था, और आज मैं इस नाटक को हमेशा के लिए ख़त्म करने जा रही हूँ। अलविदा my dear. इतना कहकर लिली ने राइफल का ट्रिगर दबा दिया। लेकिन ये क्या, गोली चलने की बजाय सिर्फ एक जोरदार क्लिक की आवाज़ गुफा में गूंज कर रह गई। लिली ने आश्चर्य के साथ फिर से ट्रिगर दबाया, लेकिन बार बार वही क्लिक की आवाज़ गूंजने के अलावा जब और कुछ नहीं हुआ तो उसके चेहरे पर झुंझलाहट और निराशा के भाव उभर आए। एल ने ऊपर से चिल्लाकर कहा, रहने दो my dear, इससे कुछ नहीं होने वाला। जब तुम पेट्रोल पंप पर बाथरूम के लिए गई थी तो मैंने पीछे से इसकी गोलियां निकाल ली थी। मुझे पहले ही इस बात का एहसास हो गया था कि तुम्हारे ऊपर ज़्यादा भरोसा करना ठीक नहीं होगा। लिली ने गुस्से से राइफल ज़मीन पर पटक दी और फिर ज़ोर से चिल्लाई, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मरोगे तो तुम फिर भी।
राइफल की गोली से ना सही, लेकिन ऊपर टंगे हुए भूख प्यास से तड़प तड़प कर मरोगे। और हाँ, उस चट्टान पर खड़े हुए तुम अपने आप को अकेला मत समझना। जहाँ पर तुम खड़े हो ना, वहाँ से जरा सा पीछे मुड़कर देखो। वहाँ तुम्हें अपना वो अनजान साथी नजर आएगा, जिसके साथ तुम्हें अपनी जिंदगी की आखिरी घड़ियां बितानी है। एल ने फुर्ती से पीछे घूमकर देखा तो उसे एक नर कंकाल के अवशेष दिखाई दिए। उसकी हड्डियों के ऊपर कपड़ों के अलावा थोड़ा बहुत सूखा हुआ मांस भी यहाँ वहाँ चिपका हुआ था। नर कंकाल के साथ उसकी दांत फाड़कर हंसती हुई सी खोपड़ी भी दिखाई दी, जिसके कपाल में एक बड़ा सा सुराख था। जाहिर था कि जब वो सूटकेस को वहां रख चुका था तब उसे गोली मार दी गई थी। अचानक ही एल के होठों पर एक हल्की सी मुस्कान फैल गई, उस रस्सी को देखकर जिसका एक हिस्सा उस नरकंकाल के नीचे दबा हुआ था। उसने फुर्ती के साथ खींचकर उसके किनारे पर एक फंदा बनाया और उस चट्टानी उभार के किनारे पर आ गया। लिली ने सूटकेस उठाया, आखिरी बार एल की तरफ देखा और अलविदा जाने मन कहकर मुड़कर बाहर की ओर चल दी। एल ने बड़ी ही फुर्ती के साथ फंदा फेंका और वो किसी सांप की तरह हवा में लहराता हुआ नीचे गिरकर युवती के बदन को घेर कर उससे लिपट गया। एल ने फौरन ही रस्सी को अपनी तरफ खींचते हुए फंदे को बुरी तरह से कस दिया। घबराहट में लिली के हाथ से सूटकेस छूट गया और उसने अपने बदन के गिर्द कसते फंदे को दोनों हाथों से पकड़ लिया, लेकिन तब तक उसके पैर जमीन से उखड़ चुके थे। एल ने उसे ऊपर की तरफ खींचना शुरू कर दिया। जब वो उसे चट्टानी उभार के किनारे तक खींच लाया तो उसने बड़े ही कड़वे स्वर में कहा, मैंने तुमसे कहा था ना लिली कि मैं काउबॉयज के स्टंट भी जानता हूँ। तुम्हें शायद पता नहीं कि रस्सी के फंदों से मैंने बड़ी बड़ी मुंहजोर घोड़ियों तक को काबू में किया है। तुम तो खैर चीज ही क्या हो। लिली अब डर के मारे बुरी तरह से चीख चिल्ला रही थी। एल ने उसे दोनों हाथों से चट्टानी उभार पर खींचकर फंदा निकाला और उसे नरकंकाल के ऊपर धकेल दिया। उसे देखकर तो वो दहशत के मारे पागलों की तरह चिल्लाने लगी। उसकी चीखों की परवाह किए बगैर एल ने सामने की पहाड़ी दीवार में उभरे एक शिलाखंड में फंदे को फंसा दिया। लिली भूखी शेरनी की तरह उस पर झपटी और चीखते चिल्लाते हुए उसे नोचने खसोटने लगी, लेकिन एल ने हंसते हुए उसे जोर से पीछे धकेल दिया और फिर रस्सी के सहारे झूलता हुआ एक उभार से दूसरे पर कूदता हुआ पल भर में ही नीचे पहुंच गया। अपनी खतरनाक स्थिति को समझते हुए लिली डर और आतंक से चिल्लाई, एल, मुझे यहाँ छोड़कर मत जाओ, मैं मर जाऊंगी, प्लीज मेरी बात सुनो, प्लीज, मैं ये सारा पैसा तुम्हें दे दूंगी, मुझे छोड़कर मत जाओ। एल ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। उसने बड़े ही आराम से सूटकेस उठाया और फिर उसकी तरफ ऊपर देखकर बोला, अलविदा जाने मन, तुम्हें ये पैसा मुझे देने की ज़रूरत नहीं, वो तो खुद ही मेरे हाथों में है। और हाँ, हवा में लटका तुम्हारा वो पुराना साथी अकेले रहते रहते बोर हो गया है।
उसे मेरी नहीं बल्कि एक गर्लफ्रेंड की ज़रूरत है। चट्टानी उभार पर खड़ी लिली पागलों की तरह चीखती चिल्लाती रही और एल बड़े ही आराम से चलता हुआ गुफा से बाहर निकल आया। शायद इसी को कहते हैं जैसे को तैसा। दोस्तों, अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।